तो यहाँ पर हमारा पूरा ताम जाम तयार हो गया आप अपने लोकल किर्केट मैच, कीर्टन या किसी भी तरह के प्रोग्राम को तमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप से मैं आशा करता हूँ आप से बहुत अच्छे से होंगे आप से बहुत पर फटर से स्वागत करता हूँ दोस्तों अगर आप भी अपने लोकल किर्केट मैच को लाइब करना चाहते हो यूटूब या फेस्बूक पर, जैसे आपका कोई कॉलेज में मैच हो रहा है या आपका गली मोहले का करकेट हो रहा है उसे आप लाइब करना चाहते हो आपका कोई कीरतन का प्रोग्राम हो रहा है मैरिज का प्रोग्राम हो रहा है उसे आप लाइब करना चाहते हो यूटूब या फेस्बुक पर तो आज का वीडियो आपके लिए है आज के वीडियो मे कि हमें कौन-कौन सी चीजों की जरुरत पढ़ने वाली है इसके पहले आपके पास एक स्मार्टफॉन होना चाहिए इसके अंदर आपका डेटा पैक भी होना चाहिए जिससे आप इंटरनेट एक्सिस कर पाओ, लाइव इस्टीमिंग कर पाओ इसके अलावा आपके पास एक DSLR कैमरा होना चाहिए और DSLR कैमरा को लगाने के लिए आपके पास एक ट्राइपॉड भी होना चाहिए आप ट्राइपॉड पर DSLR कैमरा को लगा कर इसली यूज़ कर पाओगे इसके अलावा आपको यहां जरूरत पढ़ने वाली है एक mobile clip holder की, mobile phone को हम इस clip holder में लगाएंगे और उसके बाद हम इसे अपने camera के उपर mount कर देंगे जिससे हमें इसे use करना काफी आसान हो जाएगा mobile phone, DSLR camera और tripod, इसके अलावा आपको एक microphone की भी जरुद पढ़ने वाली है जिससे आप commentary करोगे, कोई भी microphone आप ले सकते हो यहाँ पर मैं BOYA VY M1 microphone इस्तेमाल करने वाला हूँ यहाँ पर mobile phone को DSLR के उपर mount करने के बाद अब हम देखेंगे कि हम इसके connection कैसे करेंगे यानि DSLR camera को mobile से कैसे connect करेंगे उसके लिए आपको जरुद पढ़ेगी एक HDMI cable की HDMI cable के एक end पर normal HDMI connector होना चाहिए और दूसरी side में mini HDMI connector होना चाहिए यो mini HDMI connector है उसे हमें अपने DSLR के HDMI port पर connect कर देना है और इस cable के दूसरे end को हमें connect करना है capture card के साथ तो यह है इसका capture card और HDMI cable का दूसरा end हमें यहाँ पर connect कर देना है capture card के साथ capture card को HDMI cable से connect करने के बाद अब हमें यहाँ पर जरुद पढ़ेगी एक OTG adapter की OTG adapter में यहाँ पर आप देख रहे हो कुछ options आपको देखने को मिल जाएंगे यहाँ पर एक HDMI port दिया गया है इसके अलाबा USB port इसके अंदर दिया गया है C type port भी इसके अंदर दिया गया है इसके अलाबा दूसरे end पर यहाँ पर C type connector दिया गया है इस OTG adapter में यहाँ पर एक USB port दिया गया है इस USB port पर हमें इसे connect कर देना है तो हमारा capture card यहां पर connect हो गया OTG adapter पर OTG adapter में यहां पर आप देख रहे हो एक type C port यहां पर दिया गया है इस type C port पर आप अपने mobile phone के charger को लगा कर अपने mobile phone को charge कर सकते हो जब आप अपना mobile phone use कर रहे हो तो आपका mobile phone charge भी होता रहेगा और अगर आप चाहो अपने power bank को connect करना तो power bank से भी आप इसे connect करके अपने mobile phone को लगाता चार्ज कर सकते हो जब आप इसे use कर रहे हो तो यह हमारा यहां पर connect हो गया है OTG adapter का दूसरा end हमें अपने mobile phone के C type port पर connect कर देना है तो इस end को मैं अपने mobile phone पर connect कर दे रहा हूँ mobile phone का यह जो C type port है यहां पर मैं directly इसे connect कर दूँगा यहां पर उसके बाद मैं यहां पर अपना mic भी connect कर देता हूँ यह है BOYA BY M1 mic इसे भी मैं connect करूँगा और यह वाला जो end आप देख रहा हूँ यहां पर आपको camera file live search करना है camera file live app को आपको install कर लेना है मैंने इसे पहले ही install कर रखा है तो मैं इसे open कर लेता हूँ camera file live app इस तरह से open हो जाएगा अब इससे पहले आपको अपने mobile phone में otg connection enable करना है otg connection enable करने के लिए आपको जाना है अपने phone की setting में सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक additional सेटिंग का option मिल जाता है additional सेटिंग पर आप किलिक करोगे उसके बाद यहाँ आप देख सकते हो OTG Connection OTG Connection का option आ रहा है इसे हमें यहाँ से enable कर देना है हर phone का अलग-अलग तरीका हो सकता है OTG enable करने का वो आप अपने phone के according देख लीजिए यह Realme 5 Pro है मेरा जो phone है यह Realme 5 Pro है तो यहाँ से मैंने OTG Connection को enable कर दिया है उसके बाद इसे हम back कर देंगे और बापस से हम अपने camera file live app पर पहुंच जाएंगे और उसके बाद अब हम अपने DSLR camera को on कर देते हैं यहाँ पर जो हमारा DSLR camera है इसे मैं on कर देता हूँ video mode में हमारा DSLR camera यहाँ पर हो गया on आप देख सकते हो यहाँ आपको यह Start के बटन पर क्लिक करना है जैसी हम इसे Start पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एक message आने लगता है Allow camera file live to access USB 3.0 capture इसे आप OK कर दीजिए जैसी आप इसे OK करोगे आपके DSLR camera की जो footage है वो यहाँ पर आने लगेगी तो यहाँ पर आप देख रहे हैं एक message आ रहा है Would you like to switch USB audio as the basic audio इसका मतलब यह है कि अगर आपका capture card audio को support करता है तो आपके DSLR camera की जो audio है वो भी आपके यहाँ पर live आ जाएगी लेकिन मैं जो capture card यूज कर रहा हूँ इस capture card से मैंने कई बाद try किया लेकिन audio को यह support नहीं कर रहा है मैंने अपना बोया microphone सीधा अपने mobile phone से connect कर दिया है तो यहाँ पर मैं cancel पर click कर दूँगा अब आ रहा है Would you like to switch USB camera as the main screen अगर आप चाहते हो कि पूरी जो main screen है इस पर हमारा DSLR camera का footage आए तो उसके लिए आपको यहाँ पर OK पर click कर देना है अब आप देख सकते हो हमारा DSLR camera का footage है वो हमारी पूरी screen पर यहाँ पर आने लगा है DSLR camera के आगे अगर मैं इस तरह से हाथ कर रहा हूँ आप देख सकते हो यहाँ पर यहाँ पर जो हमारा mic है mic अभी हमारा यहाँ पर mute हो रखा है तो हमें mic को unmute करना है unmute कर दीजे से यहाँ पर press कीजे अब यहाँ पर mic में आपको दो option दिखाई दे रहा है यह जो first mic आ रहा है यह हमारे mobile phone का mic है mobile phone का mic आ रहा है और दूसरा आ रहा है mic 2 mic 2 जो हमारा आ रहा है वो हमारे capture card का आ रहा है यानि DSLR camera का आ रहा है जो कि हमने boya mic connect कर रखा उसे हम use करेंगे तो हम क्या करेंगे यहाँ से इसे side कर देंगे हमारा mic यहाँ enable हो गया आप देख सकते हो mic हमारा enable हो गया है camera file live app में हमें बहुत सारे feature देखने हो मिल जाते हैं मान लीजी अगर आप अपना कोई cricket match live कर रहे हो आप चाहते हो कि score भी आपको show करना है display पर तो उसका option भी camera file live app में मिल जाता है यहाँ पर आप देख रहे हो यहाँ आपको एक option दिखाई दे रहा है इस तरह का इस पर आप click कर दिए तो यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारे options आपको देखने को मिलना है खाई दे रहा है ना log यह अगर आप premium version लोगे मतलब जो paid version आप लोगे तब यह option भी open हो जाएंगे लेकिन यहाँ पर आप free वाला option भी use कर सकते हो यह देख रहा हो आप score का एक option आ रहा है score पर आप click कर दिजे ठीक है आप score पर जैसे आप click करोगे आपकी screen पर यहाँ पर score show कर सकते हो आप कि team का score कितना है क्या है वो सब भी आप यहाँ पर show कर सकते हो यह इसके उपर आप यहाँ पर click कर दिजे यहाँ हमने click किया उसके बाद आप यहाँ से select कर सकते हो यहाँ पर selection का option आ रहा है team 1, यहाँ पर आप नाम select कर सकते हो, अपनी team का जो भी पहली team है, उसका नाम यहाँ रख दीजिए, दूसरी team का आप यहाँ रख दीजिए, उसके बाद नीचे आ रहा है score, जो भी आपका score हो रहा है, मालीजे team का जो score है, team की जगे आप player का नाम भी रख सकते हो है न, तो यह यहाँ पर team 2, team 1 इस तरह से है, इसके अलाबा जब भी आपको update करना हो, जैसे run आपको update करने है, तो यहाँ से आप run को update कर सकते हो, और यह scoreboard कैसा लगेगा, screen पर कहां दिखाई देगा, वो मैं आपको दिखा देता हूँ, अब आप देख रहे हो, screen पर, यहाँ पर corner में यह हमारा show होगा, यहाँ देख रहे हैं, scoreboard हमारा यहाँ पर show हो रहा है, इस तरह से जब आप live कर रहे होगे, तो आपका scoreboard भी यहाँ show होगा, और live streaming करते करते ही, आप इस scoreboard को change भी कर सकते हो, और camera file live app का एक full tutorial वीडियो मैंने बनाया हुआ है, उस वीडियो को आप देख लेन जूम करना है, जूम आउट करना है, मान लीजिए मैं अपने lenses से जूम करना चाहता हूँ, तो इस तरह से आप जूम भी कर सकते हो, इसके अलागा, अगर आप चाहते हो, अपने camera को switch करना, तो यहाँ भी आपको एक option दिख रहा है, यह इस तरह का square, इस पर जब आप किलिक क करोगे, तो यहाँ पर आपको अपने दोनों camera दिखाई देने लगें, camera 1, camera 2, अब camera 1 कौन सा है, camera 1 है, हमारे mobile phone का camera, और camera 2 है, हमारा DSLR camera, यह mobile camera हमारा यहाँ शोटा सा, और जो हमारा DSLR camera है, वो हमारा देखो, पूरी screen पर हमारा DSLR camera शो हो रहा है, तो अब आप चाहते हो, मा mobile phone का, जो selfie camera है, इसे भी use कर सकते हो, picture in picture, यानि PIP format में, यानि आप दोनों camera को एक साथ इस्तेमाल कर सकते हो, अब live करने के लिए आपको यहाँ बापस जाना है, तो उसके लिए आपको यहाँ पर दो option मिल जाते हैं, जैसे यहाँ पर आ रहा है YouTube, Facebook, अगर आप YouTube पर live करना च अगर आप चाहते हो, stream key के through करना चाहते हो, तो यहाँ पर आपको custom RTMP वाला option select कर लेना है, इस पर हम click करेंगे, जैसी आप यहाँ पर click करोगे, उसके बाद आपको जाना है अपने YouTube चैनल पर, copy करने के बाद, RTMP URL आपको यहाँ पर paste करना है, stream key को आपको यहाँ पर paste कर देन करना है, stream key को paste करने के बाद, OK के बटन पर click कर दीजे, और आपकी live streaming start हो जाई, यहाँ पर हमारा पूरा तामजाम तयार हो गया, इस तरह का setup करने के बाद, आप अपने local cricket match, कीरतन या किसी भी तरह के program को professionally live stream कर सकते हो, HD quality की live streaming कर सकते हो, अब यहाँ पर आप देख रहे हो, जब हम live streaming कर रहे होंगे, तो हमारा mobile phone भी charge होता रहेगा, हमारा DSLR camera भी हमारे power bank से चल जाएगा, अगर आपको नहीं पता है, कि power bank से DSLR camera को कैसे चलाते हैं, तो इसकी video भी मैंने बनाई हुई है, उसका link भी आपको description में मिल जाएगा, बहां से जाकर आप उस video को भी देख सक करते हो, अगर आपका कोई भी question हो, कोई भी query हो, आप comment box में comment करके पूछ सकते हो, आज के video में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अपने next video में, तब तक के लिए, जैहिन, वंदे, मातरम